हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shri Ram classes में। और दोस्तों, आज का एक खास वीडियो जवाहर नवोदय विद्यालय कक्षा नौ प्रवेश परीक्षा जो 8 फरवरी 2020 को हुई थी, उसका एक पेपर है। और इस वीडियो में हम बात करेंगे आंसर की सौ तक प्रश्न पूछे गए थे चार में, उन सभी 35 प्रश्नों की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो आइए देखते हैं इन सभी प्रश्नों को। प्रश्न नंबर छियासठ से सौ तक, और मैंने पहले ही हिंदी और गणित की जो आंसर की है वो अपलोड कर रखी है चैनल पर, तो आप चैनल पर जाके वो आंसर की देख सकते हैं। और आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं वो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। आप अपना नाम और अपना जिला और राज्य ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें। और सौ में से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं वो इन वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो इस वीडियो में हम देखेंगे साइंस के आंसर की। सबसे पहला प्रश्न है छियासठ नंबर प्रश्न, लैक्टोबैसिलस क्या है? तो लैक्टोबैसिलस एक जीवाणु है। ऑप्शन नंबर ए इसका है जो करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, बीज बोने में उपयोगी कौन होता है इसमें से? तो सीड ड्रिल नाम से ही पता चल रहा है इसमें, सीड ड्रिल इसे जिसका करेक्ट आंसर है। अड़सठवां प्रश्न है, मानव में इन्फ्लुएंजा रोग किसके कारण उत्पन्न होता है? तो ये विषाणु के द्वारा है जो उत्पन्न होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छोटी माता के लिए वैक्सीन की खोज किसने की? तो छोटी माता का जो टीका सबसे पहले जो टीके की खोज की थी वो एडवर्ड जेनर ने सबसे पहले खोज की थी, एडवर्ड जेनर। नेक्स्ट है, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक कौन सी है? तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो बेकेलाइट है, बेकेलाइट थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है। नेक्स्ट है, निम्न में से किसकी ठंडे जल से तीव्र अभिक्रिया होती है? तो सोडियम की जो अभिक्रिया ठंडे जल के साथ सबसे तेज होती है। आपसे प्रश्न ये है कि सोडियम का प्रतीक क्या है, उसका सिंबल क्या है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और सोडियम का लैटिन भाषा में नाम क्या है ये भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। कॉपर के किस गुण का विद्युत तार बनाने में उपयोग किया जाता है? तो ये विद्युत का अच्छा चालक होता है, सुचालक होता है, इसके कारण जो विद्युत तार बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पेट्रोलियम का अवयव नहीं है? तो इसका जो।
करेक्ट आंसर कोक इस जिसका करेक्ट आंसर है। आपके साइंस में कितने प्रश्न सही हो रहे हैं, आप इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अगला प्रश्न है, प्राकृतिक संसाधन कौन सा नहीं है? तो रेयान एक कृत्रिम रेशे हैं। नेक्स्ट है, अप्रिय गंध वाला काला गाढ़ा द्रव क्या कहलाता है? तो ये कोलतार कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी पिचहत्तरवा में करेक्ट आंसर है। स्पीसीज एकमात्र रूप से एक विशिष्टीकृत पर्यावास में पाई जाती हैं, उसको स्थानिक कहा जाता है, उसको स्थानिक कहा जाता है। बड़े भूखंडों की खेती करने के लिए साफ करने का पर्यावरण पर निम्न में से कौन सा प्रभाव पड़ता है? तो ये मृदा अपरदन का सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। पत्तियों का रंग हरा क्यों होता है? तो क्लोरोफिल के कारण, पर्णहरित के कारण जिसका रंग हरा होता है। निम्न में से क्या पादप, जंतु और जीवाणु कोशिका में पाया जाता है? तो कोशिका झिल्ली इन सभी में पाई जाती है। मुंडी क्या, मुर्गी क्या है? तो मुर्गी इसमें से अंड प्रजक है जो है, अंड प्रजक। अमीबा में जनन किसके द्वारा होता है? तो द्विविभाजन के द्वारा अमीबा में जनन होता है। आपसे प्रश्न है कि हाइड्रा और यीस्ट में हाइड्रा, हाइड्रा में जनन किस विधि के द्वारा होता है? इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। टेडपोलों में के अपर्याप्त बनने से परिवर्धन अपूर्ण रह जाता है, तो करेक्ट आंसर इसका थायरोक्सिन। यौवनारंभ में वृषणों से कौन सा हार्मोन उत्सर्जित होता है? तो टेस्टोस्टेरोन इसका जो करेक्ट आंसर है। एक प्रश्न है आपसे कि इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है? आप इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। एक गैस से भरा गुब्बारा ऊपर की ओर जाता है क्योंकि इस पर कोई गुरुत्वाकर्षण बल नहीं होता है। नेक्स्ट है, पास पास रखी दो थर्माकोल की गेंदें बल के कारण एक दूसरे से दूर चली जाती हैं, तो ये जो विद्युत आकर्षण होता है उसके कारण जो ये दूर दूर चली जाती हैं। शरीर के उपास्थि का समाप्त होना शरीर में घर्षण बल को ये घटाता है। नेक्स्ट है, क्रिकेट के बल्ले का हैंडल, हैंडल खुरदरा बनाया जाता है ताकि ये जो घर्षण बल को घटाया जा सके। अगला प्रश्न है, यदि किसी वस्तु में कंपन की आवृत्ति बढ़ाते हैं तो उसके आवृत्ति नहीं बढ़ेगा, व्युत्क्रमानुपात में बढ़ता है। पराश्रव्य ध्वनि की जो तरंगों की आवृत्ति होती है वो बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होती है। लोहे को रोंगन हेतु किया जाता है क्योंकि इसको अधिक समय तक रखा जा सके ताकि जंग न लगे।
निम्नलिखित में से विद्युत का सुचालक नहीं है तो वनस्पति तेल इसका जो करेक्ट आंसर है। भूकंप के कारण क्या क्या आ सकती है? तो सुनामी, बाढ़ और भूस्खलन। जब आप एक प्लास्टिक पेन को पीछे से अपने बालों में रगड़कर छोटे से छोटे कागज़ के टुकड़ों के पास लाते हैं तो यह उसे विद्युत बल के कारण अपनी ओर आकर्षित, विद्युत बल इसका जो करेक्ट आंसर है। यदि कोई वस्तु समतल दर्पण से पाँच सेमी दूर है तो इसके द्वारा निर्मित प्रतिबिंब और वस्तु के मध्य की दूरी होगी पाँच और पाँच दस। ये दर्पण, ये इधर पाँच और इधर भी पाँच, टोटल दूरी हो जाएगी दस। अगला प्रश्न है, एक दूसरे से उन्मुख और समांतर रखें दो समतल दर्पणों द्वारा प्रकाश की कोई किरण कितनी बार परावर्तित होगी? तो वो अनंत बार है जो परावर्तित होगी। शुक्र ग्रह को क्या कहा जाता है? तो शुक्र ग्रह को प्रभात तारा, मॉर्निंग स्टार भी कहा जाता है। आपसे प्रश्न ये है कि पृथ्वी की जुड़वा ग्रह किसे कहा जाता है या जुड़वा बहन किसे कहा जाता है? पृथ्वी की जुड़वा बहन। एक तारा पृथ्वी से पंद्रह प्रकाश वर्ष दूर है, इसके द्वारा आज निकला प्रकाश पंद्रह वर्ष बाद दिखाई देगा। प्रतिवर्ष जुलाई और अगस्त का पौधा लगाने वाला माह क्या कहलाता है? तो वह वन महोत्सव कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अम्ल वर्षा के लिए कौन उत्तरदायी है? तो सल्फर डाइऑक्साइड इसका जो करेक्ट आंसर है एसओ टू। आपसे प्रश्न है कि प्रतिवर्ष पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? इसका है जो कमेंट बॉक्स में उत्तर जरूर लिखें। और आपके पैंतीस में से इस विज्ञान के प्रश्न कितने सही हो रहे हैं वो भी इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और अपना नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित समूह में से किसमें केवल संश्लेषित पदार्थ हैं? तो करेक्ट आंसर इसका पीवीसी, पॉलीथीन और बेकेलाइट। अगर अभी तक आपने गणित और हिंदी के Answer Key नहीं देखी है तो इसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप इसको ज़रूर देखें। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।